क्या आप जानते हैं, मौनसून से पहले बिहार की उमस भरी गर्मी ने लोगों का हाल बिहाल कर दिया है? जी हाँ, उत्तर और दक्षन बिहार में तापमान में भारी अंतर है और लोग इस मौसम में जुलस रहे हैं. आईए जानते हैं, आपके जिले का मौसम कैसा रहने वाला है और कब मिलेगी राहत? बिहार में मौनसून की दस्तक से पहले उमस भरी गर्मी ने लोगों को परेशान कर रखा है. उत्तर बिहार में पूर्वा हवा का प्रवा और दक्षन बिहार में नमी युक्त पच्छुआ हवा का बहाव जारी है. इस कारण दक्षनी बिहार के जिलों में लोगों का हाल बेहाल है. पटना स्थित IMD के वेग्यानिक कुणाल कौशिक मेटे के अनुसार, वायू मंडल में अधिक आदरता और 40 डिग्री सेल्सियस के आसपास तापमान होने से उमस वाली गर्मी महसूस हो रही है. आज, यानी 4 जून को पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, गोपाल गंज, सीवान, सारण, बकसर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, अर्वल, पतना, जहानाबाद, नालंदा, नवादा, शेकपुरा, गया, लखिसराय और बेगुसराय में उमस भ पूर्णिया, सहरसा, कटिहार, खगडिया, भागलपुर, मुंगिर, बाका और जमुई में में गर्जन के साथ बारिश होने की संभावना है। बारिश के दौरान हवा की रफतार 40-50 किलोमीटर प्रती घंटे रह सकती है और आंधी के चलते येलो अलर्ट जारी किया गया ह सीतामडी, शिवर, मुझफरपुर, मधुबनी, दर्भंगा, समस्तीपुर और वैशाली में आंशिक बादल देखने को मिल सकते हैं। इन जिलों के लिए कोई चेतावनी जारी नहीं की गई है। अब बात करते हैं, तीन जून की बिहार का मौसम उमस से भरा रहा, उत्तर बिहार में हलकी बारिश दर्ज की गई जबकि पटना समेत कई स्थानों पर तेज आंधी देखी गई। बकसर में सबसे अधिक तापमान 43.9 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जबकि 15 जिलों का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस या इस से अधिक रहा। तो दोस्तों, ये बिहार के मौसम का ताजा अपडेट अगर आप भी चाहते हैं कि आपको आपके जिले का ताजा मौसम अपडेट मिलता रहे तो बने रहे हमारे साथ। लोकल 18 के लिए बिहार से सच्चिदानंद की रिपोर्ट